एक जनवरी नए साल के दिन रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे चुपके से दबा दे एक चीज़, माँ लक्ष्मी दौड़ी चली आएँगी। नए साल की आप सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। दोस्तों, नए साल पर आप बहुत सारे प्रयोग करेंगे, मौज मस्ती करेंगे, पिकनिक मनाएँगे, लेकिन छोटे से एक प्रयोग से आप अपना भाग्य के दरवाजे को खोल सकते हैं। हालाँकि इस बार का ये नया साल बहुत ही शुभ योग में आ रहा है। हर व्यक्ति धन के लिए सुबह से रात तक भागता रहता है। आजकल के समय में महँगाई इतना है कि आप कितना भी कमा लो, कम ही पड़ता है। लेकिन एक छोटे से प्रयोग से अपनी किस्मत को चमका सकते हैं। इस बार एक जनवरी के दिन कई दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं। एक जनवरी रविवार यानी कि रविवार के दिन पड़ रहे हैं और इस बार नए साल की शुरुआत एक जनवरी से ही सर्वार्थ सिद्ध योग और अमृत सिद्ध योग से हो रहा है, जिसके कारण एक जनवरी यानी नए साल के दिन से ही दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं। अगर आप इस नए साल के दिन रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे चुपके से दबा देते हैं एक चीज़, तो माता लक्ष्मी कृपा पूरे साल बरसेगी। दोस्तों, कहते हैं किस्मत कब बदल जाए पता ही नहीं चलता, और जब माता लक्ष्मी जी का साथ हो तब तो और भी। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि किस्मत जो होती है वो अगर बलवान हो तो इंसान का कोई भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता। अगर इंसान की किस्मत बलवान है तो कुछ भी प्राप्त कर सकता है। अगर किसी व्यक्ति के तारे बुलंद है तो वह नई ऊंचाइयों को छू लेता है, वह ऐसे कीर्तिमान स्थापित कर देता है कि समाज के लिए वह एक उदाहरण बन जाता है। आपने ये भी बात सुनी होगी कि अगर कोई व्यक्ति कामयाबी की तरफ आगे बढ़ता है तो समाज के लोग यही कहने लगते हैं कि इसकी किस्मत इसके साथ है, माता लक्ष्मी कृपा इसके ऊपर बनी है, इसके तारे बुलंद है, इसके ग्रह नक्षत्र यानी कि साथ दे रहे हैं। दुनिया उसके खिलाफ क्यों ना खड़ी हो जाए, वह कामयाबी को छू ही लेता है। कामयाबी को प्राप्त बिना वो बिना प्राप्त किए बिना नहीं रह पाता। दोस्तों, बता दें कि अगर आप छोटे छोटे उपाय कर लेते हैं तो जीवन में लाभ जरूर मिलते हैं। इस बार नए साल के दिन यानी एक जनवरी के दिन नए साल के दिन दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं। अगर रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे चुपके से दबा दे ये चीज़ तो माता लक्ष्मी जी की कृपा आपके घर में पूरे साल बरसे बरसेगी। दोस्तों, एक जनवरी नए साल के दिन कई दुर्लभ शुभ संयोग और त्रिग्रही राजयोग का निर्माण हो रहा है, धन योग का निर्माण हो रहा है, जिसके कारण माता लक्ष्मी जी काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में रहने वाली हैं। और झाड़ू जो माता लक्ष्मी जी की सबसे प्रिय वस्तु है, झाड़ू का ये उपाय जरूर कीजिएगा। झाड़ू के इस उपाय को करने से माता लक्ष्मी जी आपके घर में खींची चली आएंगी और धन की कमी कभी नहीं रहेगी। दोस्तों, जब नए साल का पहला दिन शुभ होता है, बेहतर जाता है, तो पूरा साल हमारा अच्छे से गुजरता है। इसलिए एक जनवरी नए साल के दिन सबसे पहले तो आप यानी कि माता लक्ष्मी पूजा आराधना जरूर करें, फिर आप ये झाड़ू का प्रयोग जरूर करें। दोस्तों, झाड़ू हर किसी के घर में होता है, लेकिन क्या आपको पता है झाड़ू सीधे तौर से माता लक्ष्मी जी से जोड़कर देखा जाता है। झाड़ू को लेकर बहुत सारे शुभ और अशुभ शगुन भी होते हैं।
झाड़ू के नीचे एक जनवरी नए साल के दिन ऐसा क्या दबा के रख दे रात सोने से पहले कि जीवन की सारी खुशियाँ इकट्ठी हो जाए और सारी परेशानियाँ दूर हो जाए। आइए जानते हैं इसके बारे में, क्योंकि झाड़ू जो है वो माँ लक्ष्मी जी का प्रतीक है और दरिद्रता, गरीबी रूपी परेशानी को घर से बाहर निकाल देती है, भगा देती है। झाड़ू से जुड़े हुए बहुत सारे प्रयोग हैं। आज हम आपको एक खास बात बताएँगे जो जीवन की तमाम परेशानियों से आपको बाहर मुक्ति दिला सकता है। वैसे झाड़ू का माता लक्ष्मी जी से प्रतीक यानी कि प्रतीक माना जाता है। आर्थिक संपन्नता के लिए कई तरह के हम प्रयोग भी करते हैं। छोटी छोटी चीज़ें भी बहुत मायने रखती है। तो आज हम कुछ खास बात बताएँगे झाड़ू को लेकर। अगर छोटे छोटे चीज़ों को ध्यान में रखें तो घर से कलह कलेश खत्म हो जाएँगे और घर में माता लक्ष्मी जी का वास भी होगा। अगर हम ज्योतिष की माने तो झाड़ू का महत्व सबसे ज़्यादा है। यह बीमारियों को दूर करने वाली शीतला माता अपने एक हाथ में झाड़ू लिए हुए रहती हैं और इससे से झाड़ू का नियमित प्रयोग करने से कुछ समय में ही कुछ बातों का विशेष ध्यान भी रखा जाए। आपको पता है कि सूर्यास्त होने के बाद, खासकर नए साल के दिन, एक जनवरी के दिन, सूर्यास्त होने के बाद झाड़ू बिल्कुल ना लगाएँ। ऐसा कहा जाता है कि इससे माता लक्ष्मी जी रूठ जाती हैं और पूरे साल धन की कमी बनी रहती है। इसलिए एक जनवरी के दिन, नए साल के दिन झाड़ू बिल्कुल ना लगाएँ। झाड़ू तो क्या इस दिन आप पोछा भी यानी कि रात्रि में ना लगाएँ। सूर्यास्त होने के बाद नए साल के दिन बिल्कुल ना लगाएँ, खासकर पहली एक जनवरी के दिन, वरना माता लक्ष्मी जी रूठ जाएँगी और दूसरों के घर चली जाएँगी। झाड़ू को ज्योतिष में हमेशा एक ही स्थान पर रखने की यानी कि बताई गई है बातें कि एक ही स्थान पर रखें, झाड़ू को इधर उधर ना फेंकें और ना रखें, वरना आपके घर से जो धन आते हैं वो प्रभावित होते हैं। तो झाड़ू को जहाँ तहाँ न रखें। और अगर आपने एक जनवरी नए साल के दिन सपने में देख लिया झाड़ू, तो इसका मतलब है कि माता लक्ष्मी जी कोई शुभ समाचार आपको प्राप्त करवाने वाली हैं, धन संपदा आपको दिलाने वाली हैं। तो जैसे मान लीजिए कुछ समय से, जैसे साल छः महीने हो गए और आपके घर में झाड़ू पड़ा है, तो आप इसे बाहर फेंक दीजिए। खराब झाड़ू, पुराना झाड़ू को घर में नहीं रखना चाहिए। पुरानी झाड़ू को अगर आप घर में रखते हैं तो इससे ही वो टूट टूट कर गिरेगा और परेशानियां बढ़ेगी। तो आपको इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए। और इससे क्या होता है कि झाड़ू जब आप लगाएँगे और जब टूट टूट कर गिरेगा तो जीवन की जो धन की परेशानियां हैं ये बढ़ा देगा। पुरानी झाड़ू को हमेशा ही आप यानी कि घर में ना रखें और खासकर एक जनवरी के पहले दिन या फिर आप उसी दिन इसे बाहर फेंक दें और नई झाड़ू का उपयोग करें। साल के पहले दिन नई झाड़ू का प्रयोग करना चाहिए, काफ़ी शुभ होता है। और ख़ासकर आप जब भी नई झाड़ू लेकर आएँ तो आप नए साल के दिन ज़रूर एक झाड़ू लेकर आएँ। नए साल के दिन झाड़ू लेकर आने से घर में खुशियाँ छाई रहती है। और आप झाड़ू को हमेशा ही छुपा के रखने की व्यवस्था करें, ढक कर रखने की व्यवस्था करें, बाहरी लोगों की नज़रों से बचाएं, ऐसी व्यवस्था करें। भूल कर भी खुले आंगन में आसमान के नीचे झाड़ू ना रखें, वरना जीवन में परेशानियां बढ़ जाएगी। क्योंकि जब आप खुले आसमान के नीचे रखते हैं तो जीवन में कष्ट बढ़ेगा, ऐसा बिल्कुल ना करें। झाड़ू को जब भी अपने घर में रखें हमेशा ही ढक कर रखने की व्यवस्था करें। वैसे तो झाड़ू रखने की सही जो दिशा है वो उत्तर पश्चिम की दिशा है, तो आप उसी दिशा में रखने की व्यवस्था करें। झाड़ू को कभी भी किचन में ना रखें और इससे ए, क्या होता है कि अक्सर लोग जो बच्चे होते हैं घर में खाते हैं तुरंत वो झाड़ू लगा देते हैं, झूठा उठा इधर उधर करते हैं, ऐसा ना करें। पहले आप पानी वगैरह का छिड़काव कर दें, फिर आप झाड़ू लगाएं। दोस्तों, इस बार एक जनवरी नए साल के दिन दुर्लभ शुभ संयोग एक साथ बन रहे हैं, जिसके कारण अगर आप झाड़ू के नीचे रात सोने से पहले एक चीज़ दबा दें तो माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। दोस्तों, अगर आप धन की चाहत रखते हैं, आप चाहते हैं कि पूरे साल माता लक्ष्मी कृपा बरसे, पूरे साल धन की किल्लत ना हो और ढेर सारे धन संपदा आपको प्राप्त हो, पूरे साल जमकर पैसा बरसे, माता लक्ष्मी जी की कृपा बरसे, तो रात सोने से पहले एक जनवरी के दिन, नए साल के दिन झाड़ू के नीचे दो लौंग दो इलायची चुपके से दबा दें, फिर देखें कैसे चमत्कार होता है। माता लक्ष्मी कृपा से घर में सुख समृद्धि बरसेगी, धन की अपार खुशियां बरसेगी। रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे आप एक सुपारी और आप यानी कि दो लौंग दो इलायची तो रखेंगे ही, सुपारी के साथ पांच हल्दी की गांठ भी रख दें तो इससे भी धन खींचा चला आएगा, माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। अगर आपके घर में थोड़ा सा नमक है तो आप डली वाला नमक भी झाड़ू के नीचे चुपके से दबा दें तो घर से निगेटिविटी दूर होती है, जो निगेटिविटी ऊर्जा है वो समाप्त हो जाती है, पॉजिटिव एनर्जी का वास होता है। एक जनवरी एक जनवरी नए साल के दिन रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे आप एक मोर का पंख दबा दें, आप देखेंगे घर कैसे चमत्कार होगा, धन की बारिश होने लग जाएगी, माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। रात सोने से पहले झाड़ू के नीचे आप थोड़ा सा काला तिल, एक मुट्ठी काला तिल या फिर आप काली मिर्च, दो में से कोई एक चीज़ दबा दें, पूरे साल धन की किल्लत नहीं होगी, माता लक्ष्मी दौड़ी दौड़ी चली आएंगी, घर में अपार धन संपदा की बारिश होगी। और आप थोड़े से क्या लें, यानी कि अगर आपके घर में कुछ है या नहीं है तो आप हल्दी की गांठ ले लें या पिसी हुई हल्दी ही आप झाड़ू के नीचे जरूर चुपके से दबा दें, इससे भी घर में सुख समृद्धि और धन आगमन के स्रोत बढ़ जाएंगे। एक रुपये का सिक्का ले लें, एक रुपये के सिक्के में आप पहले नाम का अक्षर लिख दें हल्दी के सहारे और झाड़ू के नीचे रात सोने से पहले चुपके से दबा दें। माता लक्ष्मी कृपा से पूरे साल धन की किल्लत नहीं होगी और इस सिक्के को अपने अलमारी खजाने पर रख दें, धन बढ़ता ही चला जाएगा, धन संपदा में वृद्धि होगी और खूब सारा पैसा पूरे साल आएगा। तो झाड़ू के नीचे ये चीज़ें जरूर दबा दें, इनमें से एक चीज़ भी दबा देते हैं तो माता लक्ष्मी कृपा बरसेगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।